अब शिल्प जनों द्वारा सेनादिकों में प्रयुक्त अग्नि कैसा होता है और क्या करता है यह विशय अगले मंत्र में कहा है भावार्थ जब विमानों के चलाने आदिकारियों में इधनों से अच्छे प्रकार प्रयुक्त किया अग्नि जलता है तब उसके दो प्रकार के रूप देखने पड़ते हैं, एक चमकदार, दूसरा काला, इसी से अगनी को शाम करणाश्र कहते हैं, जैसे घोडे के सिर का कान दीखते हैं, वैसे अगनी के शिर पर शाम कजल की शिखा होती है, यह अगनी कामों में अच्छे प्रकार प्रयुक्त क या हुआ, बहुत प्रकार के धन को प्राप्त कराकर प्रजा जनों को आनंदित करता है, फिर वह कैसा है, यह विशय अगले मंत्र में कहा है, भावार्थ, जब विद्वान उत्तम प्रीति के साथ उपदेशों को करते हैं, तब अज्यानी जन विश्वस्त होकर उन उपदे अधर्म युक्त व्यवहार को निवृत और धर्म व्यवहार का प्रचार करके, विद्या युक्त से सिद्ध व्यवहार का सेवन कर, प्रजा के दुखों को नस्ट करे, वह सभा आदि का अध्यक्ष सबको मानने योग्य होए, अन्य नहीं, फिर वह कैसा है, और उसके सहाय स हम लोग क्या पामें इस विशे का उपदेश अगले मंत्र में किया है भावार्थ मनुष्यों को चाहिए कि जो नित्य विद्या देने वाला है उसकी सोधेपन से सेवा करके विद्याओं को पाकर मित्र, स्रेष्ठ आकाश, नदियों, भूम और सूर्य आदि लोकों से उपका ग्रहन करके सब मनुष्यों में सतकार के साथ रहना चाहिए, कभी विद्याच्छिपानी नहीं चाहिए, किन्तु सबको यह प्रकट करनी चाहिए, इस सुक्त में सभा आदि के अधिपती, ईश्वर और पढ़ने वालों के गुणों के वर्णन से इस सुक्त के अर्थ की यह विशे कहा है, भावार्थ मनुष्यों को चाहिए, कि जिससे विद्या लेवें, उसका सतकार, मन, वचन, कर्म और धन से सदा करें, और पढ़ाने वाले को चाहिए, कि जो पढ़ाने योग्यों हों, उसे अच्छे यत्न के साथ उत्तम उत्तम सिक्षा देकर विद्वान करें, सरबदा स्रेष्टों के साथ मित्र भाव रख, उत्तम उत्तम कामों में चित्वृत्त के इस्थिरता रखें, अब सभा और सेना का अध्यक्ष क्या करें, यह विशे अगले मंत्र में कहा है, भावार्थ मनुष्यों को चाहिए, कि जो प्रचन क्रोध से दुस्टों क मार कर विद्या की उन्नत के लिए ब्रह्मचर्याद नियमों को प्रचारित, मूर्खपन और खोटी सिखावटों को रोक के सुख के लिए निरंतर अच्छा यत्न करें, उसी को मित्र मानें, अब ईश्वर और सभा धक्ष कैसे कैसे गुनवाले होते हैं, यह विशे अगले प्रकार नहीं होती, तथा जिस सभा धक्ष के स्वभाव और बरताओ की प्रकास के समान विद्या, पृत्वी के समान सहन शीलता, चंद्रमा के तुल शांत, सूर्य के तुल नीति का प्रकाश और समुद्र के समान गंभीरता है, उसको छोड़के औरों को अपना मित्र न ब उसकी पालना करने वाला जितेंड्री, शांत और जिस जिस कर्म में सभा की आग्या को पावे, उसी उसी कर्म में इस्थर बुद्ध से प्रवरतमान बलवान दुष्ट शत्रूं को जीतने वाला हो, उसके साथ निरंतर मित्रता की संभावना करके सुखों को सदा भोगे, अ विशय अगले मंत्रों में कहा है, भावार्थ, पुरुशार्थ के विना विद्या, अन्न और धन की प्राप्ति तथा शत्रूं का पराजय नहीं हो सकता, जो धार्मिक सेना ध्यक्ष, सुहिर्द भाव से अपने प्राणों के समान सबको प्रसन करता है, उस पुरुष को न सबकार से मेल करता है, वह सबको सेवन करने और मित्र भाव से मानने के योग्य हैं, भावार्थ, जिन मनुस्यों द्वारा प्राणायामों से प्राणों को सबकार से स्रेष्ठों और तिरसकार से दुस्टों को वस्मे कर समस्त विद्याओं को पहला कर परमेश्वर्वा अच्छे प्रकार मान सत्कार करके उपकार के साथ सब प्राड़ी सत्कार युक्त किये जाते हैं वे सुखी होते हैं। अब शाला आदि का अधिपती कैसा है इस विशे को अगले मंत्र में कहा है। इससे सब मनुस्य विद्वानों का सदा सत्कार कर इनसे विद्या और अच्छी अच्छी सिक्षाओं को प्राप्त करके सब प्रकार से सत्कार युक्त होएं। करके सब प्रजा को निरंतर आनंदित करे। फिर वह कैसा है इस विशे को अगले मंत्र में कहा है। भावार्थ निश्चे ही संग्राम में किनी के पूर्ण बली सेना पती के बिना शत्रूं का पराजय नहीं हो सकता। और न कोई सेना अधिपती अच्छी सिक्षा की हुई पूर्ण बल अंग और उपांग सहित आनंदित और पुस्ट सेना के बिना शत्रूं को जीतने वा राज की पालना करने में समर्थ हो सकता है। बिना उक्त बेवहारों के बिना मित्र आद सुक्ष करने के योग्य होते हैं। इससे उक्त समस्त बेवहार सब मनुस्यों को यथावत मानना चाहिए। इस सुक्त में ईश्वर, सभा और शाला आद के अधिपतियों के गुणों का वर्डन है। इससे इस सुक्तार्थ की पूर्व सुक्त के अर्थ के साथ संगत जाननी चाहिए। यह एक सव एकमा सुक्त और तेरहमा वर्ग समाप्त हुआ। अब शाला आद के अध्यक्ष को क्या-क्या स्विकार कर कैसा होना चाहिए। यह विशय अगले मंत्र में कहा है। भावार्थ सब मनुस्यों को चाहिए कि सब धार्मिक विद्वानों के विद्या, बुद्धियों और कामों को धारण और उनकी इस्तुतिकर उत्तम उत्तम सेवन करें। जिन से विद्या और सुख मिलते हैं, वे विद्वान जन्द, सब को सुख और दुख के व्यवहारों में सत्कार युक्त करके ही सदा आनंदत करें। अब ईश्वर और अध्यापक के कामों से क्या होता है। यह विशय अगले मंत्र में कहा है। भावार्थ इ देखने और स्रध्धा के लिए हो और सुख को उतपन कर गमना गमन के निमित होते हैं। किसी प्रकार विद्या के विना इस सांसारिक पदार्थों से सुख नहीं होता। इससे सब को चाहिए कि इश्वर की उपासना और विद्वानों के संग से लोक संबंधि विद्या को पाकर सदा सुखी होएं। फिर सेना का अधिपती क्या करें इस दिशे को अगले मंत्र में कहा है। भावार्थ जब शूर वीर सेवकों के साथ सेना पति को संग्राम करने को जाना होता है तब परसपर अर्थात एक दूसरी का उच्साह बढ़ाकर अच्छे प्रकार रक्ष शत्रूं के साथ अच्छा युद्ध और उनकी हार द्वारा अपने जनों को आनंद देकर शत्रूं को भी किसी प्रकार का संतोस देकर सदा अपना बरताव रखना चाहिए। फिर उसके साथ क्या करना चाहिए इस दिशे को अगले मंत्र में कहा है भावार्थ राज शत्र यान, कोश, सेना आदिसामग्दी को पूरी कर और प्रशंसित सेना के अधीश से रच्छा को प्राप्त करके प्रशंसित विचार और युक्ति से शत्रूं के साथ युद्ध कर उनकी सेनाओं को सदा जीतें। ऐसे पुरुसार्थ के विना किसी की जीत नहीं हो सकती इससे इस वरताव को सदा वरतें फिर उनको परस्पर युद्ध में कैसे वरतना चाहिए यह विशय अगले मंत्र में कहा है भावार्थ जब मनुस्य युद्ध आदि व्यवहारों में प्रवित्त होएं तब विरोध एरिशा डर और आलस्य को छोड़कर एक दूसरे की साह आगे भी बढ़े सर्वथा न देना अब प्रियकर और देना प्रस्वनता करने वाला होता है यह विचार कर सदा उक्त व्यवहार को वरतें फिर वह सीना पति कैसा हो यह विशय अगले मंत्र में